सूर्य नमस्कार सूर्य पृत्वी पर रहने वाले सभी जीवों के लिए उर्जा का स्रोत है। सूर्य योदय और सूर्यास्त के समय से करना ज्यादा फायदेमंद होता है। सांस लेते हुए अपने दोनों हाथों को आपस में जोड़ें और अपनी छाती के समीब नमस्कार मुद्रा में ले आए। इसे प्रडाम आसन कहा जाता है। अब सांस छोड़ें। दूसरे चरण में धीरे धीरे सांस अंदर लेते हुए अपने शरीर को कमर से उपर की ओर खींचे। और अपने दोनों हाथों को अपने सर के उपर ले जाते हुए अपने सर और कमर को पीछे की ओर जुकाएं। अपनी टांगें सीधी रखें। इस आसन को हस्त उत्तनासन कहा जाता है। अब तीसरे चरण के लिए धीरे धीरे सांस छोड़ते हुए अपने शरीर को आगी की ओर तब तक जुकाएं। जब तक आपकी दोनों हथेलियां आपके पैरों के दोनों तरफ जमीन को छूना है। ध्यान रखें कि नीचे जुकते समय आपकी भुजाएं और सर एक ही साथ में हो। इस आसन को पादहस्त आसन कहा जाता है। चोथे चरहन को करने के लिए एक गहरी सांस अंदर लें। और अपने दाय पैर को पीछे की ओर ले जाएं। और अपने घुटने को जमीन पर सटा कर रखें। सुनिश्चित करें कि आपका दाय पैर पंजो पर हो, आपका बाय पैर का घुटना 90 डिग्री पर हो, दोनों हथेलियां जमीन पर हो, आपके कुले नीचे और थोड़ी उपर की ओर हो। इस आसन को अश्वस अंचालन आसन कहते हैं। अब पाँचवे चरण में एक गहरी सांस छोड़ते हुए अपना बाय पैर इस प्रकार पीछे ले जाएं कि वो आपके दाय पैर की सीध में हो। सुनिश्चित करें कि आपके हाथ और कंधे सीधी रेखाने हो और साथ ही कंधे, पीठ और नितम भी एक ही सीध में हो। इस आसन को संतुलन आसन कहा जाता है। इस धिती में धीरे-धीरे सांस लें। चठा चरण सांस छोड़ें। अब अपने दोनों भुतनों को एक साथ जमीन पर रखें और अपनी छाती और माथे को भी जमीन पर रखें। सुनिश्चित करें कि आपके कूले उपर की ओर और आपकी कोहनिया आपके शरीर के समीब हो। इस आसन को साश्टांग नमस्कार आसन कहा जाता है क्योंकि आपके शरीर के आठ अलग-अलग अंग जैसे दोनों पाउं के पंजे, दोनों खुटने, दोनों हथेलियां, छाती और माथा जमीन को छूते हैं। ध्यान रखें कि आपके शरीर का वजन आठों अंगों पर सामा नियरूप से वितरित हो। अब सात्वे चरण के लिए सांस अंदर लेते हुए अपनी शोनी यानी पेल्विस को नीचे लाते हुए अपने सर और छाती को आगे की ओर सरकाएं और अपने शरीर के उपरी हिस्से को नाभी तक उठाएं। सुनिश्चित करें आपके पैरों के पंजे बाहर की ओर और टांगे सीधी हों। इस आसन को भुजंग आसन कहा जाता है। आठवा चरण धीरे धीरे सांस छोड़ते हुए अपने पैरों के पंजों को अंदर की ओर मोड़ें और अपने कूलों को इतना उपर ले जाएं कि आपका शरीर एक परवत का आकार ले लें। सुनिश्चित करें आपकी दोनों टांगे सीधी हतेलिया जमीन पर हों और आप आपका सर भुजाओं के बीच हो। प्रयास करें कि आपकी एडियां जमीन को छू सके। इस आसन को परवत आसन कहा जाता है। और सांस छोड़ते हुए पुन्ह पादहस्तासन में आ जाए। ग्यारवाचरन अब धीरे-धीरे सांस अंदर लेते हुए अपने शरीर को सीधा करते हुए अपने दोनों हाथों को उपर की ओर ले जाए। और पुन्ह हस्तोप्तनासन में आ जाए। सुनिश्चित करें कि उपर आते समय आपकी भुचाएं और सर साथ में उपर आए। बारवाचरन धीरे-धीरे सांस छोड़ते हुए उन्ह प्रणाम आसम में सीधे खड़े हो जाए। अब इस पूरे अनुक्रम को अपने बाए पेर से दोहराए। सूर्य नमस्कार से आपके फेफणों की शमता बढ़ती है। सूर्य नमस्कार आपके मेटबोलिजम में सुधार लाता है और मधुमे के प्रबंधन में उपयोगी पाया गया है। सूर्य नमस्कार अन्तह स्रावी ग्रंथियों याने इंडोक्राईन ग्लैंडस के स्राव को नियंत्रित करता है। और आपके मेरुदंड और कमर की मानसपेशियों को मजबूती प्रदान करता है। उच्छ रक्तचाप यानि हाई बेपी के रोगियों को इस आसन को सावधानी के साथ करना चाहिए। हर्निया और पेप्टिक अलसर के रोगियों को सूर्य नमस्कार नहीं करना चाहिए। सायटिका, सर्वाइकल स्कोंदिलाइटिस और अक्यूट आर्थराइटिस के रोगियों को भी सूर्य नमस्कार नहीं करना चाहिए। महिलाओं को मासिक धन्म के समय और गर भवस्था में सुर्य नमस्कार नहीं करना चाहिए。 नियमित रूपसे सुर्य नमस्कार का भ्यास आपके शरीर को विशाक्त पदार्थों से मुkt यानी डिटोक्स करता है और आलस को हटा कर पूरे शरीर को सक्रिय करता है। झाल झाल